हेलो दोस्तो इंडो विजडम होम्स में आप सभी का स्वागत है आज हम लाएं हैं आपके लिए 2BHK और 3BHK नरायना के अंदर और बहुत ही किफायती सस्ते दामों और जैसा आप देख भी पा रहे हैं ये है नरायना की एक बहुत प्राइम लोकेशन और रोड जो है आपके की बात करें रिंग रोड की बात करें या PVR सिनेमा की बात करें वो सब एक किलोमेटर के अंदर आपको आता है और अगर हम हमारी प्रापर्टी की बात करें तो पूरा का पूरा जो प्लॉट साइज है वो है 300 गज का और हमारा फ्रंट जिसको हम मत्था भी कहते हैं वो है 36 और इस प्रापर्टी के अंदर हमारे पास में दो आप्शन अवलेबल हैं एक है 3 BHK जो की आता है कार पार्किंग के साथ में और वो है 1500 गज का और उसके अंदर भी हमारे पास में दो आप्शन अवलेबल हैं एक बैक साइड का और एक फ्रंट साइड का इसके अंदर 2 BHK भ बहुत बहुत बहतरीन तरीके से बनाया गया है और ground floor पे car parking दी हुई है जिसके अंदर आपको lift भी लगा के दी जा रही है और floor की बात करें तो upper ground plus 3 इसके अंदर floor है और 3 BHK के upper ground floor पे second floor और third floor पे option available है और आज हम आपको दिखाने वाले हैं newly constructed 3 BHK तो lift से हम चलते हैं अपने flat की तरफ और अगर आप health conscious हैं तो आप सीडियों का भी इस्तमाल कर सकते हैं और सीडियां जैसा आप देख पा रहे हैं बहुत बहतरीन तरीके से design की गई है और flooring जो है इसमें marble की दी गई है और side में tiles लगा के दी जा रही है हर floor पे दो flat बना back side पे तो आज हम back side का 3 BHK का आपको floor दिखाने वाले हैं इस property के अंदर हर floor पर mainly दो flat अवलेबल हैं एक front पे डेढ़ सोगच और एक back side पे डेढ़ सोगच लेकिन एक floor पर दो 2 BHK निकाले हुए हैं और एक 3 BHK निकाला हुआ है और यह है हमारे flat का entry point हमारे flat का front और आप देख सकते हो पूरा का पूरा उपर तक इसमें भी tile लगा के आपको दी जा रही है और अब हम चलते हैं अपने flat के अंदर और जैसे ही हम entry करते हैं तो एक बहुत बड़ा drawing dining room हमें देखने को मिलता है और बहुत ही भैतरीन pole ceiling simple and sober आपको देखने को मिलती है हर कमरे के अंदर आपको fan लगा के भी दिये जा रहे हैं और switches की बात करें तो सारी branded fitting इसके अंदर आपको करके दी जा रही है और drawing room के साथ में ही आप अपना dining table लगा सकते हैं और सामने आप देखते हैं तो आपको kitchen मिलती है और आपको इसके अंदर proper modular kitchen बना के दी जा रही है और पूरे के पूरे rack, shelves सब बना के इसके अंदर दिये हुए हैं और अगर kitchen की बात करें तो काफी अच्छा space kitchen के अंदर भी दिया हुआ है और जिसके अंदर 3-4 लोग अराम से काम कर सकते हैं और साथ में इसके shaft है जिसमें आपको exhaust लगा के दिया जा रहा है और kitchen को बहुत ही बहतरीन style में wooden touch दिया गया है और आप जैसे देख पा रहे हैं कि chimney का भी जो है इसके अंदर provision दिया गया है फैन लगाया हुआ है अगया है और किचन में भी पूरा टाइल लगा के दी गई हैं टाकि कल को कोई सीलन का कोई चिखनाई का दिक्कत ना हो और आपके सफाई करने में बहुत असानी रहे और प्लैट के फ्लोरिंग की बात करें तो मार्बल की फूरी फ्लोरिंग की गई है और ड्राइंग रूम के अंदर स्प्लिट एसी का पहले सी फिटिंग करके दी गई है प्रोविजन दिया गया है और जैसा मैंने अभी आपको बताया फिटिंग जो हैं सारी ब्रैंडिड आफ्षूं दिया हुआ है और आप देख सकते हो हमकितना बहत्रीन किया हुआ है और जो पिटिंग है इसके अंदर सारी जैगवार की लगाके दी हुई हैं। इस फ्लैट में आपको 3 बाथरूम मिलते हैं और हर बाथरूम के अंदर गीजर की फिटिंग करके दी हुई है, एक्सॉस्ट लगाके दीये हुए हैं। अब चलते हैं हम अपने पहले बेडरूम की तरफ दोस्तों डेड़ सो गज में 3VHK का मजाई कुछ और होता है क्योंकि हमारे ट्राइंग रूम हो या हमारे रूम्स हो उनका जो स्पेस है वो बहुत बड़िया बड़ा निकल के आता है और आप देख सकते हो इसके अंदर भी बहुत ही सिंपल बड़िया पॉल सीलिंग करके दी हुई है और अगर टीवी पैनल की बात करें एक अच्छा खासा बड़ा आपका LCD या LED यहां आप लगा सकते हो साथ के साथ में उसके रैक भी दिया हुए आपको यहां पर वार्डरोब एक प्रॉकपर बुडन अल्मीरा भी बना के दी जा रही है बैडरूम के साथ में अटैच बातरूम भी दिया हुआ है और आप देख सकते हो फ्लोरिंग पूरे वॉल पे की गई है और बहुत ही बहतरीन design के अंदर की गई है और fitting जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि वो पूरी की पूरी fitting जैग्वार की लगा के दी गई है और हर बातरूम के अंदर गीजर पहले से ही लगाया हुआ है और अब चलते हैं अपने दूसरे रूम के अंदर और आप देख सकते हो इसके अंदर भी बहुत ही क्लासी लुप के अंदर पॉल सेलिंग करके दी हुई है गुडन चल्प और गुडन अलमीरा इस रूम में भी आपको बना के दी गई है और इस रूम के साथ में भी आपको अटैच बाथरूम दिया गया है और बाथरूम के अंदर टाइलिंग वर बहुत अच्छा बहतरीन क्वालिटी की टाइल्स भी लगा के दी गई है बैक साइड में शाफ भी छोड़ी गई है और इस फ्लोर के अंदर इस फ्लैट के अंदर तीन शाफ हैं ताकि वेंटिलेशन की कभी भी कोई भी प्रॉब्लम ना हो और अब देखते हैं हमारे तीसरे रूम को जो की ड्राइंग रूम के साथ में अटेक्च जो कॉमन बात्रूम है उसके बराबर में है और हम अगर अपने तीसरे रूम की बात करें इसमें भी आपको वुड़न शेल्प लगा के दी जा रही है और अब बात करते हैं जिसके लिए हर कोई इंतजार कर रहा होगा कि इसका प्राइस क्या है ऐसी लोकेशन पे इस प्राइस में बहुत ही मुश्किल है कि आपको डेड़ सो गच का फ्लैट मिले अगर आप 3BH के फ्रंट का लेना चाहते हो जो की है धर्ड फ्लोर पे उसका प्राइस है 95 लेक 95 लाक और अगर आप बैक साइट का लेना चाहते हो तो वो आपको मिलता है 88 लाक में जो की कार पार्किंग के साथ में आता है अगर आप 2BH के लेना चाहते हो जो की फ्रंट पे अवलेबल है उसका प्राइस है 50 लाक रुपे जो की आता है बाइक पार्किंग के साथ में है कुछ भी नरायना जैसी प्राइम लोकेशन पे मिलना तो अगर आप इस फ्लैट के बारे में इस प्रॉपर्टी के बारे में और डिटेल जानना चाहते हो तो आप हमें कॉन्टायक कर सकते हो आप को स्क्रिंट पे नमबर दीख रहे हो और आप इस के लिए भी आप memories ले ले सकते हैं तो दोस्तो हम उम्मीद करते हैं आपको बीडियो पसंद आई होगी अगर आपको बीडियो पसंद आईक है तो प्लीज इसको like कीजिएगा, share कीजिएगा और अगर कोई आपका friend, दोस अगर property ढून रहा हो तो उसके साथ में share करना बिल्कुल मत भूलिएगा हमारा साथ और अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया Thank you जल्दी मिलेंगे एक और बहतरी प्रॉपर्टी के साथ में Bye Bye